नमस्कार जोतिश चराहटके कारिक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है यहां पर बताई जाने वाली चीजें यहां पर उपलब्ध जानकारियां संभावतह अन्यत्र आपको बहुत मुश्किल मिले या ना मिले बहुरत ना बशुंधरा मिल भी सकता मैं नहीं कहूंगा लेकिन बहुत कठनाई से जहां तक मुझे लगता है कि जोतिश सतत सोध का एक विज्ञान है यहां पर मैंने अब तक अपने जोतिशिय कारेकाल में जो 22-23 वर्षों का है कभी भी कुछ भी fix नहीं देखा है केंदर स्त ब्रहश्पति यही फल देगा fix नहीं है केंदर स्त शुक्र यही फल देगा fix नहीं है इसमें बड़ी सारी चीजें माइने रखती हैं मैटर करती हैं जैसे आपका स्थान आप कहां पर रहते हैं कौन से दिशा में रहते हैं उस दिशा के किस शहर में रहते हैं उस शहर के किस कोने में रहते हैं उस कोने का कारग्रह कौन सा है आपका कुल आपका धर्म आपका ये सा सारी चीज़े माइने रखती हैं अब आप कहेंगे जाती आदी व्यवस्थाएं तो यहां पर बनी हैं ऐसे कैसे फिर बट होती हैं क्योंकि उन जाती के आधार पर तमाम तरह के कर्म अलग-अलग तरह से निरधारित होने लगते हैं जैसे कोई ब्रामण कुल में है तो यग्वपवी धारण करना संध्यावंदन करना हवन जाप करना मंत्र जाप करना मांस मदिरा आदी दुर वेष्णों से दूर रहना ये तमाम चीज़ें आजाती हैं अब जैसे एक कोई जैसे जो लास जलाते हैं हमारे हाँ डोम कहा जाता है अंग्रेजी उंग्रेजी में क्या बोलते मुझे नहीं पता है अब उसके लिए और एक मंदिर के पुजारी के लिए दोनों का ब्रहश्पत क्या समान फल देगा ये प्रैक्टकली लॉजिकल लगता है क्या आपको नहीं जमीन आकास का अंतर रहेगा बहुत बड़ा अंतर रहेगा तो ये बहुत सारी चीजें होती मैं आप लोग को ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये चैनल हमारा डिफरेंट है इस चैनल पर जो मैं आपको विशे लेकर के आता हूँ ये आपको पुस्तकी ये विशे नहीं लगेंगे इस चैनल पर जो मैं आपको पाठ्ष करम जो मैं पाठ्ष सामगरी देता हूँ ये आपको बहुत अलग लगेगा बहुत डिफरेंट लगेगा तो जोतिश के एक ऐसे एंगल को मैं टच करता हूँ जो एंगल आप कहीं टच करी नहीं सकते जोतिश किताबों में नहीं, जोतिश हृदय में बसता है जोतिश मस्तिश्क में बसता है, जोतिश एक प्रकाश है प्रकाश का कोई अंत नहीं होता, प्रकाश अनन्त होता है जोतिश भी अनन्त है आप सोचो कि ये किसी ने अपने विचार किताबों में लिख डाला तो यही जोतिश है अब किसने लिखा? कहां से लिखा? शोधित है? या उसने भी किसी का नकल किया था? ये नकल्चियों का जो जमात है ये जोतिश को ना बदनाम करके रख देते हैं खैर आज के विशे पर हम आते हैं आज जो हम आपको डिफरेंट बताने जा रहे हैं जो हम आपको अलग से बताने जा रहे हैं वो विशे है संध्या वेला में एक दीपक प्रजुलित करना है ये दिपकी इस पर हमने दीपक प्रजुलित करके एक अन्य समस्या का हमने हल बताय एक ग्रह खास तोर पर शनी, दूसरा ग्रह खास तोर पर राहु शनी और राहु के अंश को हम कनेक्ट कर रहे हैं एक दीपक के माद्ध हमसे दिन धलने के बाद मिट्टी का एक दिया ले लीजेगा और दो मुख की बत्ती, जैसे एक बत्ती होती लंबी वाली, उसको आप लंबा कर लें, दिया के दोनों छोर पर निकल जाए वो बत्ती सरसो का तेल डालिएगा, और एक चुटकी, काले तिल और माचिस की तीली से थोड़ा सा काला नमक, दो चीजें डाल दीजे, ठीक, इसके बाद दोनों बातियों को जला दीजे, और जला करके घर से बाहर, घर के अंदर नहीं, घर से बाहर, पश्चिम दिसा में किसी भी पौधे की नीचे रख दीजे, यह प्रियोग मंगलवार और शनिवार को करना प्यहतरीन शुभ होगा, लाब क्या होगा, कुंडली में उपस्थित वक्री शनि के अंश को खत्म करेगा, कुरूर ग्रहों का वक्री होना उनकी कुरूरता को बढ़ा देता है, बहुत सारे कुंडली में आप लोगों ने देखा होगा वक्री शनि है, अब वक्री शनि के कुछ सिम्टम सम बता देते हैं, जिससे आपको अंदाजा लग जाएगा, कि शनि आपका वक्री है, जैसे माल लिजे कि आपने किसी कारे के लिए विचार किया, ठेक, आपने वो काम किया, बहुत लगन से, शिद्दत से, मेहनत से, इमानदारी से, पवित्ता से किया, बेश्ट दिया, बट फिर भी वो काम उल्टा फल देते, वो काम उल्टा फल देते, अब ऐसी इस्थते में, आपका शनि, आपके जन्मांग का शनि, निश्चत रूप से वक्री होगा, इसलिए आपको उल्टा फल मिला, नमबर दो, आपके सकरात्मक इंटेंशन को, नकरात्मक सोच लिया जाए, ये वक्री शनि, आपका इंटेंशन बहुत सकरात्मक था, बट उसको सोचने वाला, सामने वाला, निगेटिव सोचा, नकरात्मक है, क्या करना है, मिट्टी का दिया लेना है, सरसुप का तिल डालना है, एक बाती दोनों तरफ से निकल जाए, मतलब दिये में, एक तरफ इधर उगे, एक तरफ इधर, थोड़ा सा काले तिल एक चुटकी, माचिस की तीरी से हलका सा, थोड़ा सा काला नमक डाल दीजेगा, बाती जलाईए, घर से बाहर, पश्चिम दिसा में किसी पौधे की नीचे रख दीजे, मंगलवार, शनिवार, सुर्यास्त के बाद कभी भी किया जा सकता है, पूरी रात, लेकिन दिन ढलने के बाद जितनी जल्दी करेंगे, इसका रेजल्ट उतना पॉश्टिम मिलेगा, कोई भी कर सकता है, लाव मिलना ही मिलना है, बैलन्स रहेगा आपका शनि और राहू, नकरात्मक फल कम हो जाएगा, इसका इंपक्ट कम हो जाएगा, इंटेंसिटी कम हो जाएगा, बहुत आभार आप लोगों काव्यक्त करते हैं, करिए गाई से मंगलवार, शनिवार की श अफल मिला, धैर रखिएगा, देर सबीर मिलेगा सबको, दशाओं की अनुसार, लगन की अनुसार, किसी को एक बार में मिल जाएगा, किसी को सव बार में मिलेगा, अंतर सिर्फ इतना आएगा, मिलना सबको है, बहुत बहुत शुक्र, थैंकिसो मच, 14-15 फरवरी को पटना में, 16-17 फरवरी दाची, 25-26 पूना, 27-27-27 मुंबाई फरवरी के, और हां, बैंगलोर भी आ रहे हैं, 21-22-23 मार्च, अपॉइन्मेंट ले लीजेगा, नमबर आपके सामने चली रहा है, थैंकियो, कीप स्माइलिंग, टेक कियर, शेकिशना, शेरादे झाल